इस बड़े देश में बैन हुआ इसलाम मज़भ तोड़नी सारी मस्जिदें चरणार्थी बनकर आए मुस्लिमों ने मचाया आतंक अब रातों रात छिन गए इनके सारे अधिकार दीरे दीरे पूरे दुनिया में फैल रहे इसलाम धर्म को इस यूरोपीय देश ने दिया जटका आज के समय में इसलाम तेजी से दुनिया में अपने पैर पसार रहा है वैसे तो इसके कई कारण है परंतु मुख्य कारण बढ़ती हुई जनसंख्या और लोगों का धर्मान तरण कराना है ऐसे में यूरोप के एक बड़े देश ने बड़ा फैसला लिया है जिसने अब इसलाम को पूरी तरह से प्रतिमंदित कर दिया है आपको जानकर हैरानी होगी एक तरफ जहां हमारे भारत में CIA कानून बनाने में जहां सरकार के पसीने छूट गए थे विपक्ष लगातार विरोध कर रहा था शाहीन बाग सहित देश के कई हिस्सों में धरना प्रदर्शन हुआ जबकि सबको मालूम था किसी ये एक कानून नागरिक्ता देने का कानून है लेने का नहीं लेकिन फिर भी एक समुदायदवारा इसका विरोध हुआ वहीं दूसरी तरफ स्लोवाकिया में सत्ता में मौझूद स्लोवाक सोशल डेमोक्रसी पार्टी इसलाम पर बैन लगाने के लिए कानून लेकर आई तो विपक्ष पाटी ने भी पून सहयोग देते हुए इसे पून बहुमत से पारित करवाया इसके बाद स्लोवाकिया में इसलाम पर पूरी तरह से प्रतिवंधि लग गया दोस्तों कहने का ये अर्थ है कि इसलोवाकिया में अब कोई भी नागरिक खुद को एक मुसलमान के तौर पर रेजिस्टर नहीं करा सकता है यही नहीं लोवाकिया में धर्म की लिस्ट में अब इसलाम का नाम भी नहीं है क्लोबाकिया में ये सब इसलिए हुआ क्योंकि वहां की सरकार का ये मानना था कि इसलामिक कट्टरपंथ वच्चरमपंथ को बलहावा दे रहा है हमारे देश में इसलाम वो शिक्षा है जो मदर्सों और मस्जिदों के जरिये लोगों के बीच पहुँच कर समाज में नफरत पैदा करती है प्राप्त जानकारी के अनुसाब वर्ष 2010 में यहां मुस्लिमों के अबादी 5000 के आसपास थी जो देश की कुल आबादी का शूने दशमलव एक फी सदी था 17 सदी के आसपास आईरिट तुर्गवा ओएगेर मुस्लिम यहां फैल गए थे स्लोवाकिया पहले यूरो स्लोवाकिया कहलाता था परंतु आंतर एक कलर के वजए जब ये टूटा तो स्लोवाकिया एक अलग देश बन गया यूरो सलाविया के टूटने से बने देश बेसनिया वा अलवानिया भी थे तमाम मुस्लिम यहां शरणार्थी की रूप में पहुंचे थे स्लोवाकिया देश यूरोपिय यूनियन का सदस्य जरूर है परन्तु ये सबसे बाद में इसका सदस्य बना है वर्ष 2015 में यूरोप के सामने मुस्लिम शरणार्थियों का प्रवास एक बड़ा मुद्दा बना हुआ था उस समय स्लोवाकिया ने 2000 एसाईयों को शरण दे लेकिन मुस्लिम शरणार्थियों को आने से मना कर दिया इस पर स्पश्टी करण देते हुए स्लोवाकिया के विदेश मंत्राले ने कहा था कि उनके हां मुस्लिमों के धार्मे के बादस संबन दी कोई जगए नहीं है इसलिए मुस्लिमों को शरण देने से उनके देश में कई समस्याएं पैदा हो सकते हैं अलाकि यूरोपे यूनियन ने स्लोवाकिया के इस फैसले की आलोचना भी की थी परन्तु इसके बाद स्लोवाकिया ने ये कानून पास करके इसलाम को हमेशा के लिए अपने देश में बैन कर दिया यहां ये भी बताते चलें कि स्लोवाकिया में नियम और कानून सक्ती से पालन किये जाते हैं जैसे कि हाँ हर किसी को अपना पैचान पत्र हमेशा अपने साथ रखना होता है यहां द्वनी प्रदूशन से निपटनी के लिए भी बड़ा कानून है यहां आप सुब 10 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक हल्ला नहीं कर सकते किसी से खराब व्यवहार नहीं कर सकते ऐसा करने पर न सिर्फ पुलिस पकड़ती है बलकि मोटा जुर्माना भी हो सकता है इसलामिक चरम पंतियों के बढ़ते भाय और लगातार बढ़ते प्रवासी संकट के बीच इस देश के राजनेताओं ने समस्या पर गंभीर विचार किया जिसके बाद उन्होंने इसलाम पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया यहां के मुसल्मान या तो किराय के घरों में रहते हैं या फिर आस्थाई प्रार्थना घरों में खोल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि स्लोवाकिया एक मात्र वो देश है जा मुसल्मानों को कोई भी अधिकार प्राप्त नहीं है अलाकि हिंदु धर्म को मानने वालों को यहां कुछ विशेश अधिकार अप्राप्त है आपके इस लोवाक्य देश के इस नय कानून पर क्या राय है हमें कॉमेंट में लिखकर बताएं साथ इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें धन्यवाद